जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आज है 23 जनवरी और आपको बता दें जो UPTET का पेपर हुआ है उसका हम सोल्यूशन करवा चुके हैं, जिसमें से हमने हिंदी, संस्कृत और ईवीएस का सोल्यूशन करवा चुके हैं और ये बचा है बाल विकास एवं शिक्षण विधि, तो इसको हम करवाने वाले हैं दोस्तों। इसके बाद हम मैथ्स का बचेगा वो भी करा देंगे, यानी कि पूरा पेपर हमारा सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आपको बता दें जो आपका हिंदी हो गया, संस्कृत हो गया और ईवीएस का अगर आप मिलाना चाहते हैं उसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे या फिर दोस्तों कमेंट बॉक्स में पिन कर देंगे, वहां जाकर के आप मिला सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बाल विकास एवं शिक्षण विधि के क्वेश्चन देखते हैं। ये दोस्तों एक से तीस तक है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों क्या है कि कोहलर निम्न से किससे संबंधित दोस्तों, किनमें से संबंधित है दोस्तों? अभिप्रेरणा के सिद्धांत, अधिगम के सिद्धांत, व्यक्तित्व के सिद्धांत या फिर विकास के सिद्धांत दोस्तों। तो बिल्कुल सही ऑप्शन क्या होगा आपका दोस्तों, हमारा दूसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा, अधिगम के सिद्धांत से। चलिए अगला है दोस्तों, मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्तियों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों आपको पता होगा कितनी है, चौदह है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला है मानसिक उद, उद्वेलन प्रतिमान का प्रयोग निम्न में से किसके शिक्षण हेतु किया जाता है? तो किसके शिक्षण हेतु किया जाता है दोस्तों? तो किसके लिए? सृजनात्मकता के लिए। किसके द्वारा? सृजनात्मकता के द्वारा। दोस्तों हमारा तीसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए अगला है कि निम्न में से किसके प्रयोग में कुत्ता एक विषयी था दोस्तों? तो किसका था कुत्ता? आपको पता होगा दोस्तों कुत्ता किसका था, तो बहुत चर्चित है, पावलाक का है कुत्ता, ठीक है। चलिए अगला है मौलिकता, नमनीयता तथा प्रवाह निम्न में किसके घटक हैं? तो किसके घटक हैं दोस्तों ये सब, तो ये आपको बताना है। तो किसके हैं? सृजनात्मकता के। किसके? सृजनात्मकता के। अगला है युयुत्सा है दोस्तों, क्या है ये? मूल प्रवृत्ति है, कल्पना है, चिंतन है या फिर संवेग है दोस्तों। तो क्या है हमारा सिक्स का ए ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा, मूल प्रवृत्ति है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन, बालकों के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाले तत्व कौन से हैं दोस्तों? तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा आपको बताना है, आर्थिक तत्व, वंशानुगत तत्व, शारीरिक तत्व या फिर सामाजिक परिवेश जन्य तत्व। दोस्तों बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा हमारा डी नंबर, यानी कि सामाजिक परिवेश जन्य तत्व। चलिए अगला है कि शारीरिक विकास का एक प्रमुख नियम निम्न में से कौन सा है दोस्तों? तो कौन सा है दोस्तों? तो बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा अनियमित विकास का नियम। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? तो कौन सा दोस्तों विकास का सिद्धांत नहीं है? तो अनुकूलित प्रत्यावर्तन सिद्धांत दोस्तों, यही हमारा बिल्कुल और बिल्कुल राइट हो जाएगा दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है? विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती हैं, ये कथन किसने दिया है? तो किसने दिया दोस्तों? तो हरलॉक ने दिया दोस्तों ये कथन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्यारह नंबर क्या है? पूर्व अनुभव के आधार पर संवेदना को अर्थ प्रदान करना कहलाता है। तो क्या कहलाता है दोस्तों? संवेदना को अर्थ प्रदान करना दोस्तों क्या कहलाता है? प्रत्यक्षीकरण दोस्तों, ठीक है। चलिए अगला है, सीखने से प्रयास व भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो दोस्तों किसने किया है? तो दोस्तों बिल्कुल सही हो जाएगा थॉर्नडाइक ने। किसने? थॉर्नडाइक ने। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों कि औसत बुद्धि वाले बालकों का बुद्धि लब्धि स्तर होता है दोस्तों, तो कितना होता है? जो औसत बुद्धि वाले बालक होते हैं उनके बुद्धि लब्धि स्तर कितना होता है दोस्तों? इसका बिल्कुल सही ऑप्शन क्या होगा? 90 से लेकर के 109 तक होता है। चलिए अगला है, निम्न में से कौन तरल क्रिस्टलीय बुद्धि के प्रतिमान के प्रतिपादक हैं दोस्तों? तो बिल्कुल सही ऑप्शन क्या होगा? कैटेल हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे दोस्तों? कैटेल हो जाएंगे दोस्तों। तो हमारा 14 का बिल्कुल सही ऑप्शन ए हो जाएगा, कैटेल। चलिए अगला है, क्रिया प्रसूत अधिगम सिद्धांत का प्रतिपादन किया किसने किया? हल, स्किनर या दोस्तों हेगॉट या थॉर्नडाइक दोस्तों। तो बिल्कुल और बिल्कुल सही कहा जाएगा स्किनर, ठीक है। चलिए यानी हमारा दूसरा ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला है, ब्लूप्रिंट निम्न में से किसका महत्वपूर्ण घटक है? तो किसका है? परीक्षण निर्माण या परीक्षण अंकन या परीक्षण प्रशासन या फिर परीक्षण वैधता दोस्तों। तो बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा परीक्षण निर्माण का। चलिए अगला है, विकास की पूर्व संक्रिया अवस्था निम्न में से किसने दिया था दोस्तों? तो किसने दिया था विकास का? तो दोस्तों बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा पियाजे ने। किसने दोस्तों? तो पियाजे ने दोस्तों दिया था। तो बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा पियाजे ने दोस्तों। चलिए अगला देखते हैं, अठारहवां क्वेश्चन क्या है, कह रहा है हमारा कि एमपीपीआई परीक्षण का उपयोग निम्न में से किसके मापन में किया था दोस्तों? तो किसके मापन में करते हैं? तो इसका बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा व्यक्तित्व के। किसके दोस्तों? तो व्यक्तित्व यानी कि पर्सनालिटी के, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, उन्नीस नंबर क्वेश्चन दोस्तों हमारा है कि अधिगम हेतु निम्न में से क्या सर्वाधिक आवश्यक है? अभिप्रेरणा, निर्देशन या परिपक्वता या फिर दोस्तों रुचि। तो दोस्तों बिल्कुल सही ऑप्शन क्या होगा? रुचि हो जाएगा। चलिए अगला है, शैशव काल का समय क्या है? तो शैशव काल का समय क्या है दोस्तों? तो ये चीज आपको पता होना चाहिए क्या होगा दोस्तों, बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा जन्म से दो वर्ष तक। चलिए अगला है, कोहलर अपने प्रयोग से यह सिद्ध करना चाहते थे कि अधिगम, तो दोस्तों इसका बिल्कुल सही क्या होगा, इन्होंने क्या कहा, सिद्ध करना चाहा कि समग्र परिस्थिति का प्रत्यक्षीकरण है या फिर मानव का अधिगम प्रयोजनपूर्ण है या जानवरों से मनुष्यों से श्रेष्ठ है, जानवरों जानवरों में मनुष्यों से श्रेष्ठ है या एक स्वतंत्र क्रिया है। तो दोस्तों बिल्कुल सही ऑप्शन क्या होगा इक्कीस का हमारा मानव का अधिगम प्रयोजनपूर्ण है।
चलिए अगला दोस्तों देखते हैं क्या कह रहा हमारा कि किसने पाठ योजना की पंच पद प्रणाली प्रतिपादित किया था दोस्तों? तो किसने किया है? तो हर्बर्ट ने किया है। किसने दोस्तों? हर्बर्ट ने किया है। चलिए अगला है, निम्नलिखित में ग्रंथियों के आधार व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकारों की चर्चा किसने की है दोस्तों? तो किसने की है? तो बिल्कुल सही हो जाएगा कैनन ने दोस्तों। किसने की है? तो कैनन ने की है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन है, सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक प्रक्रिया है, यह किसने कहा दोस्तों? यानी कि यह कथन किसका है? तो इसका बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों क्रो एवं क्रो का है यह सिद्धांत, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका 25 नंबर की बी एफ स्किनर के अनुसार बच्चों में भाषा का विकास होता है, तो कैसे होता है ये आपको बताना है दोस्तों। तो आपको पता होना चाहिए अनुकरण एवं प्रबलन के फलस्वरूप होता है। चलिए अगला है कि मूल प्रवृत्तियों को चौदह प्रकार के चौदह प्रकार से किसने वर्गीकृत किया था दोस्तों? तो किसने किया है दोस्तों? बिल्कुल सही ऑप्शन क्या होगा हमारा छब्बीस का? मैकडूगल, ठीक है। चलिए अगला है, किसी दूसरी वस्तु की अपेक्षा एक वस्तु पर चेतना का केंद्रीकरण अवधान है, यह कथन किसका है दोस्तों? तो यह कथन किसका है? तो दोस्तों किसका है? डमविल का, ठीक है। चलिए 27 का एक नंबर हमारा बिल्कुल राइट होगा। अगला है दोस्तों अट्ठारह अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, इसका क्या कहना है कि निम्नलिखित में से किसका नाम सुजनन शास्त्र के पिता से जुड़ा हुआ है दोस्तों? तो किसका है? तो दोस्तों बिल्कुल सही हो जाएगा गाल्टन का। किसका? गाल्टन का। चलिए अगला है, 12 वर्ष से 16 वर्ष के बालकों हेतु हिंदी में डॉक्टर एस जलोटा ने कौन सा परीक्षण प्रतिपादित किया है दोस्तों? तो कौन सा परीक्षण प्रतिपादित किया है? तो साधारण मानसिक योग्यता परीक्षण दोस्तों। चलिए अगला है, बुद्धि के द्विकारक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो दोस्तों इसका बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा स्पीयरमैन ने। किसने दोस्तों? स्पीयरमैन ने दोस्तों। तो ये थे आपके थर्टी क्वेश्चन दोस्तों, ठीक है। ये थे आपके दोस्तों थर्टी क्वेश्चन आपके हो चुके हैं। किसके दोस्तों? बाल विकास के, ठीक है। चलिए दोस्तों और आपको बता दें कि अगर दोस्तों आप हिंदी का मिलाना चाहते हैं, संस्कृत का मिलाना चाहते हैं या फिर दोस्तों ईवीएस का, तो उसका लिंक हम नीचे दे देंगे, वहां से जाकर के आप मिला सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इसके बाद हम मैथ्स का भी सॉल्व कराने वाले हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, थैंक यू, धन्यवाद।